Hello friends, Rojgarsindia के ऑफिशियल चैनल में आपका स्वागत है। आज के मैं इस वीडियो में बताऊंगा जो कि Airforce AFCAT में जो कि दो दो हज़ार इक्कीस की रिक्वायरमेंट आई हुई है बेंच के लिए, जिसमें तीन सौ सत्तावन पोस्ट हैं, जिसमें अलग अलग पोस्टों के लिए जो कि आवेदन मांगे गए हैं, जो कि एनसीसी कैडेट के लिए और फ्लाइंग ऑफिसर के लिए, लॉजिस्टिक के लिए, ऐसी वैकेंसियों के लिए इसमें डाले हुए हैं। तो इसका Online Form किस प्रकार भरना है इस वीडियो में आपको बताऊंगा। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे गवर्नमेंट से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन या अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, अपने मोबाइल या कंप्यूटर में अपना ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ब्राउज़र में ओपन करने के बाद उसमें गूगल ओपन करना है और गूगल पर टाइप करना है F K dot C D A C dot in आपको टाइप करना है। टाइप करने के बाद आपके पास जो पहला लिंक आएगा AFCAT C D A C, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने जो कि इंडियन Airforce की जो कि वायुसेना की offical Website है वो आपके सामने आ जाएगी। इसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा, इसमें कैंडिडेट लॉगिन का। इसमें कैंडिडेट लॉगिन वाले में सेकंड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। AFCAT 02 दो हज़ार जो कि दो हज़ार इक्कीस साइकिल है, इसके लिए आपको यहाँ पे दो हज़ार बीस साइकिल है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। फिर कुछ ऐसा आ जाएगा, आपको इसको ओके कर देना है। उसके बाद अगर आपने पहले से ही ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं आप, तो आपको इसमें लॉगिन करना होगा। अगर नहीं किया है तो आपको रजिस्ट्रेशन करना, मैं आपको बता देता हूँ। रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन हाथ नीचे यहाँ मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने आ जाएगा एप्लीकेशन फॉर्म ऑफ टू दो हज़ार इक्कीस के लिए जो कि है ये फॉर्म उसका यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना फुल नेम लिखना है, ध्यान में रखना है जो कि आपका फुल नेम जो कि आपको सभी को कैपिटल लेटर में लिखना है, और जो कि आपकी दसवीं की मार्कशीट है जो कि एसएससी की मार्कशीट जिसे कहते हैं, और जो कि इसमें जो कि आपका जो कि नाम है वही आपको इसमें डालना है पूरा एकदम सही तरह से, और वही आपके फादर का नाम जो कि दसवीं की मार्कशीट मैट्रिकुलेशन में वो भी आपको इसमें डालनी है, और आपको अपनी मदर का नाम जो कि दसवीं की मार्कशीट में है जो कि एसएससी मार्कशीट में है उस वही आपको डालना है और सभी कैपिटल लेटर में डालना है। उसके बाद आपको अपना मेल आईडी जो कि कैपिटल लेटर में नहीं डालना है, उस मेल आईडी को आपको इसमें डाल देना है पूरा। उसके बाद ये ऑटोमेटिक इंडिया आ जाएगा, इसमें आपको कोई भी चेंज नहीं करना है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर इसमें डालना है, दस जी का मोबाइल नंबर आपको डालना है। उसके बाद नीचे आना है, नीचे यहाँ मिलेगा सेलेक्ट your secret question. ये सीक्रेट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा कोई भी तो उसमें आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्योंकि आप ही इसके मतलब आपने ही फॉर्म भरा है, आपके लिए ये क्वेश्चन रहेगा। तो आप इसमें से कोई भी ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हैं। You are born, कहाँ आपने बॉर्न हुए, वेयर, ये जैसे ऑप्शन फेवरेट पीट, कौन सा जानवर, मिडल नेम या स्ट्रीट ऐप है, लिव इन चाइल्डहुड में कहाँ रहते थे उसका, या फर्स्ट स्कूल नेम भी आपका इसमें से आप कोई भी डाल सकते हैं। जैसे कि मैंने you are born तो, तो यहाँ पर आपको डाल देना है। कुछ भी आपका सीक्रेट जो भी हो आपको डाल उसको डाल देना है।
डालने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा वाला ऑप्शन मिलेगा। आपको ये कैप्चा जो कि हर समय अलग अलग आता है, वो आपको ये कैप्चा आपको इसमें से डाल देना है, जो आपके समय जो आएगा वो डाल देना है और साइन अप पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जैसे आप साइन अप पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने ये आ जाएगा कि registered successfully system generate your password send या रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे आपको एक पासवर्ड लॉगिन द्वारा भेज दिया जाएगा। उसे आपको यहाँ पे ईमेल आईडी को आपको डालना है और वो जो पासवर्ड आपको भेजा गया है वो पासवर्ड आपको डालना है और एक कैप्चा डाल के आपको लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जब आपको मेल आईडी वाला जो कि लॉगिन आईडी मेल आईडी और पासवर्ड आप डाल देंगे, उसके बाद आएगा आपके पास न्यू पासवर्ड, जो कि न्यू पासवर्ड आपको यहाँ डालना होगा और फिर से कंफर्म करना होगा न्यू पासवर्ड आपको यहाँ से जो कि आप ऊपर यहाँ डालेंगे। उसके बाद एक कैप्चा आपको डाल देना है। ध्यान में रखना है जो कि आप जो कि पासवर्ड आप जो कि डालेंगे उसमें अल्फ़ाबेटिक ए बी सी डी के जो कैपिटल लेटर भी आना चाहिए, छोटा अक्षर भी आना चाहिए ए बी सी डी का। उसके बाद जो कि न्यूमेरिकल डिजिट होती है उसका भी आना चाहिए, जैसे गिनती के भी एक दो अक्षर आ जाने चाहिए उसके अंदर, जो कि एक दो तीन कुछ भी आप उसमें से और भी डाल सकते हैं, कुछ भी जो आप रैंडम डालना चाहते हैं। और उसके बाद एक स्पेशल कैरेक्टर जो कि एट the rate हो गया, हैश हो गया, डॉलर का साइन हो गया, परसेंटेज का हो गया, एंड हो गया, ये अभी आपको कैरेक्टर सेलेक्ट करना होगा और पासवर्ड कम से कम आठ से बीस कैरेक्टर का होना चाहिए, आपको इसमें से डालना है और सबमिट वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है। पासवर्ड जो कि है रीसेट हो जाएगा आपका और उसको आपको ये मेल I डाल के, पासवर्ड डाल के और कैप्चा डाल के आपको लॉगिन फिर से करना होगा। लॉगिन करने के बाद आपके सामने ये आ जाएगा कि आप किसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, AFCAT के लिए, एनसीसी फ्लाइंग ब्रांच और मेटालॉजी ब्रांच के लिए इनमें जो अप्लाई करने हैं। तो इन सभी स्टेपों पर ये फॉर्म फॉर्म जो कि कंप्लीट होगा। जैसे कि आप AFCAT का भरना जा रहे हैं तो इंस्ट्रक्शन के लिए फॉर्म फिल करना है, अपलोड डॉक्यूमेंट करना है, सेलेक्ट फाइनल सबमिशन करना है, मेक पेमेंट करना है आपको और पेमेंट स्टेटस देखना है और प्रीव्यू एप्लीकेशन का आप उसमें देख पाएंगे। उसके बाद ये आता है इसमें जो कि आपके जो कि छः स्टेप में भरना होगा, इस सभी को आपको करना, जिसके लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे कि AFCAT का आपको भरना है तो AFCAT वाले पे आपको यहाँ पे टिक कर देना है। पहले इंस्ट्रक्शन पे क्लिक कर देना है, फिर इंस्ट्रक्शन आपको सभी को पढ़ लेना अच्छी तरह जिस तरह से आपको करना है। उसके बाद इस पर आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपकी जो कि पर्सनल डिटेल है जो कि आपने पहले भरी थी वो सारी यहाँ पे आ जाएगी। उसके अलावा आपको अगर मेल आईडी अपडेट करना है तो मेल आईडी अपडेट का भी ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर सभी डिटेल आ जाएगी। यहाँ पे एक आइडेंटिफिकेशन मार्क मिलेगा आपको, आइडेंटिफिकेशन मार्क जो आप डालना चाहते हैं वो डाल दीजिए। आपका कोई भी जो भी आइडेंटिफिकेशन मार्क है आपका, वो आपका जैसे कोई मोल है तो आपको ए मोल ऑन फेस पर है फेस पर डाल देना है, कहीं जहाँ भी हो वो आपको डाल देना है। जैसे हैंड पे है तो हैंड पे आपको डाल देना है। उसके बाद आता है ये आपका पूछ रहा है कि या तो पी वी डी आर स्टेटस, यहाँ से आप देख पाएंगे इसका प्रीव्यू इसका मतलब क्या है। इसमें है जो पायलट सिलेक्शन बोर्ड में ये air instruction flying branch C P C test and flying course is not applied, मतलब नहीं कर पाएंगे इस ब्रांच के लिए, तो आपको इसमें पढ़ लेना है।
Not appeared, not appeared पे आपको क्लिक कर देना है। अगर अगर पास है तो पास पे क्लिक कर देना है। जो current value commercial pilot licence अगर आपके पास है तो अगर यस करना, नहीं तो नो पे आपको टिक कर देना है। Are you serving for airforce I F कर भी एयरमैन थे या अगर यस तो यस करना है तो नो क्लिक करना है। या जेंडर सेलेक्ट कर लेना है आपको। उसके बाद मेरिट सेलेक्ट करना है, मेरिट है मेरिट कर देना है, मेरिट है मेरिट का सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ, आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। यहाँ से महीना सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको अपना डेट सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फिर से आपको अपना यहाँ डेट ऑफ से डालना होगा, डेट ऑफ बर्थ। जैसे कि पहले यहाँ मैच नहीं हो रहा था, अभी मैच अभी कंफर्म कर लेगा। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद ये पर्सनल डिटेल जो होगी आपकी सेव हो जाएगी। उसके बाद सेव होने के बाद आपको अगला ऑप्शन खुलेगा, ऐसा एजुकेशन लेवल। आपको अपने एजुकेशन लेवल करके कि आप टेन प्लस टू ग्रेजुएट हैं या पोस्ट ग्रेजुएशन है या पोस्ट ग्रेजुएशन है। जैसे कि आप ग्रेजुएशन है तो ग्रेजुएशन आपको यहाँ पे लाल ऑप्शन क्लिक कर देना है। उसके बाद ये सेलेक्ट your graduation level, level graduation level यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा कि आपने ए लेवल से पास किया है, बी लेवल सी किया तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि ए लेवल और बी लेवल क्या है। मतलब ए लेवल है बीटेक वालों के लिए जो कि मिनिमम ईयर जो कि जिसमें आपने पास किया है इन सब्जेक्टों के द्वारा, तो वो ए लेवल है। बी लेवल के लिए मिनिमम डिग्री ऑफ जो उन्होंने कम से पास किया है, जैसे इस ब्रांचेस के लिए जिन्होंने पास किया है, जो सभी आपको मिल जाएगी उसके लिए ये है, या आपको इसे पढ़ लीजिएगा आपको। और सी के लिए आपको यहाँ B S C bachelor management के लिए ये सब कुछ चीज़ें हैं यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। तो मैं जैसे कि पहला सेलेक्ट कर रहा हूँ ऑप्शन ग्रेड वन ए के लिए। उसके बाद है सिलेक्शन क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन क्या है, bachelor in technology, bachelor in engineering, जो भी आपका ऑप्शन है उसमें सेलेक्ट करना है। जैसे बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग मैंने कर दिया यहाँ पे। उसके बाद है सिलेक्शन क्वालिफिकेशन स्ट्रीम, आप कौन सी स्ट्रीम थी वो डाल लीजिए। जो भी आपको ब्रांच थी आपको यहाँ सेलेक्ट ऑप्शन मिल जाएंगे। जैसे कि मान लीजिए मैंने डाल दिया यहाँ पे मैकेनिकल इंजीनियर, मैंने यहाँ सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद ये पूछ रहा है कि आपके कोर्स ड्यूरेशन कितने दिन का था, तो जैसे चार बीटेक चार का साल का कोर्स होता है तो चार सौ यहाँ डाल दीजिए आपका। College of institution name, college का पूरे नाम डाल लीजिए जिस कॉलेज में आप पढ़े थे। नेम ऑफ इंस्टीट्यूट, जिस इंस्टीट्यूट से आपको जो कि कॉलेज अफिलेटेड था, मतलब उस इंस्टीट्यूट का नाम डाल देना है। और date of the obtain the graduation, आपने जो ग्रेजुएशन किया उसकी डेट भी आपको यहाँ पे डालनी पड़ेगी, यहाँ से आपको सेलेक्ट करके डाल देनी होगी। उसके बाद आता है एंटर your gross percentage, आपकी जो कि परसेंटेज बनी है पूरा, मतलब ऐसे नहीं कि आप पॉइंट पॉइंटों में डाल रहे हैं या आपको पॉइंटों में कुछ भी नहीं डालना है जो कि सौ में है। जैसे कि मान लीजिए आपकी परसेंटेज है पैंसठ है तो पैंसठ ही डालना है आपको, सत्तर पचहत्तर तो पचहत्तर डालना है, पॉइंटों वाला कुछ भी नहीं डालना है आपको।
उसके बाद do you have the have the current backlog, अगर आपको कोई बैक है तो येस करना है, नहीं तो नो कर देना है आपको। उसके बाद enter your aggregate higher secondary education की आपको डिटेल यहाँ डालनी है, इसमें कितनी परसेंटेज आई थी मतलब ट्वेल्थ क्लास के अंदर। उसके बाद फिर उसके बाद ये पूछ लेगा। उसके बाद आता है फिजिक्स परसेंटेज कितनी आई थी टेन प्लस टू में, जो कि बारहवीं क्लास में आपकी परसेंटेज आई थी, जो कि खाली फिजिक्स क्लास सब्जेक्ट की आपको इसमें बतानी है। उसके बाद उसके बाद आता है अगला जो कि मैथ में परसेंटेज आपकी कितनी थी जो कि बारहवीं क्लास में, वो भी आपको यहाँ डालनी है और सेव नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है, आगे बढ़ना है। उसके बाद डालने के बाद एजुकेशन कलर डिटेल आपकी सक्सेसफुली मैसेज आ जाएगा, जब डिटेल आप सभी डाल देंगे। उसके बाद अगली पूछेंगे अदर डिटेल, अदर डिटेल आपको डालनी है। जैसे अगर आपका सर्टिफिकेट है तो यस करना है, नहीं तो नो पे। You have appeared S S B before yes करना है, नहीं तो नो पे आगे आपके आगे बढ़ना है। Have you do you come am knowledge about opening, मतलब इसी के बाद में आपके नॉलेज किससे मिला हो ये आपको यहाँ पे डालना है। न्यूज़पेपर जो भी आप इसमें से सेलेक्ट कर लेना है, जैसे न्यूज़पेपर तो न्यूज़पेपर और डालेंगे तो न्यूज़पेपर से नाम पूछेगा। फ्रेंड से कुछ भी आप उसमें ऑप्शन डालना है, जैसे मैंने फ्रेंड डाल दिया। हैव यू या appear in GATE examination, क्या आपने गेट एग्जाम दिया था, यस अगर दिया है तो यस, नहीं तो नो पर करके आप करना है। नहीं तो अगर आपने यस गेट का डाल रखा है तो आपको ये अपेयरिंग ईयर भी डालना है और गेट में कितना स्कोर है वो भी आपको यहाँ डालना है और सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आ जाता है कि आपका कौन से कोर्स के लिए आपको आपका प्रेफरेंस करने जा रहे हैं, जो कि है एरोनॉटिकल इंजीनियर के लिए एडमिनिस्ट्रेशन, जो भी आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैं पहला सेलेक्ट कर रहा हूँ एरोनॉटिकल इंजीनियर मैकेनिकल। उसके बाद दूसरा दूसरा प्रेफरेंस आप जैसे मैंने ये मैकेनिकल का ही ले लिया, उसमें सभी के आपको इसमें से ले लेना है जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं। उसके बाद चूज our choose E K T, अगर आप ई के टी देना चाहते हैं तो ई के टी किससे देना चाहते हैं, मैकेनिकल जो भी ई के टी होता है, क्योंकि और ब्रांचों के लिए नहीं होता, जैसे और मैं इंजीनियर ब्रांचों के लिए ये होता है तो ई के टी आपको जैसे मैंने मैकेनिकल सेलेक्ट कर लिया क्योंकि ई के टी का दूसरा पेपर भी लगता है। Do you have N C certificate नहीं है तो नो डालना है, एस एस बी फोर नहीं है डालना है। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, ये सक्सेसफुली सेव हो जाएगा कोर्स। उसके बाद आगे अपनी डिटेल खुल जाएगी। आगे कम्युनिकेशन, तो आपको यहाँ पे अपना एड्रेस डालना है, अपना स्टेट डालना है, आपकी सिटी डालनी है और आपका पिन कोड डालना है, नियर रेलवे स्टेशन कौन सा है वो डाल देना है। ये आपको डालना नहीं है, ऑप्शनल है। आपको अपना आधार नंबर डालना है तो डाल दीजिए, तो ऑप्शनल है ये भी। और एड्रेस अगर सेम है तो यस कर इस पर टिक कर देना, नहीं तो दूसरा एड्रेस अगर है तो आपको ये भी आपको सेम डिटेल आपको भरनी होगी। और सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपका पास अगला अपना खोल जाएगा एप्लीकेशन फॉर्म का, जिसमें फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपको जो कि अपलोड करना है और अपलोड थंब इंप्रेशन, जो कि थंब इंप्रेशन जो कि लेफ्ट थंब आपको यहाँ पे अपलोड करना है और चूज़ करके आपको अपलोड कर देना है। जहाँ सैंपल दिखा रखा है कि कैसे आपको ये अपलोड करना है। उसके बाद ये डिक्लेरेशन आपको यहाँ पे टिक कर देना है और सेव नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको तीन चीज़ें आपको अपलोड करनी पड़ेगी। ध्यान में रखने वाली बात है कि 10 से 50 के बी के बीच में आपकी फ़ोटो जो कि अपलोड होगी और 10 से 50 के बी में जो कि आपका सिग्नेचर भी है और 10 से 50 के बी के बीच में आपका थंब भी अपलोड होगा। ये सभी आपको अपलोड कर देना है। यहाँ पे चूज वाला ऑप्शन आपको मिलेगा, यहाँ चूज़ करनी है और फाइल को आपको अपलोड करना है।
उसके बाद आपके पास अगला ऑप्शन आएगा सेलेक्ट और स्टेट, और जहाँ भी आप जो कॉन्फिडेंट एग्जाम सिटी सेलेक्ट करना चाहते हैं वहाँ सेलेक्ट कर लेना। जैसे कि आपको यहाँ मिल जाएगा, जैसे मैंने राजस्थान सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे आप राजस्थान में कहाँ लेना पड़ते हैं, जैसे जयपुर ले लिया मैंने। उसके बाद सेकंड स्टेट कहाँ लेना चाहते हैं वो स्टेट आपको सेलेक्ट, राजस्थान ले लिया। उसमें मैं दूसरा अजमेर लेना चाहता हूँ तो अजमेर डाल दिया। उसके बाद तीसरा मैं राजस्थान ले लिया मैंने, और मैंने राजस्थान के बाद जैसे कि जोधपुर सेलेक्ट कर लिया, जोधपुर नहीं कोटा ले लेता हूँ। उसके बाद फिर से इसमें ऑप्शन मिल जाता है जिसकी मैं लिया राजस्थान ले लिया। फिर से राजस्थान लेने के बाद अब जो मैं लेते जा रहा हूँ वो चीज़ें हटते जा रही है। तो वैसे मैंने जोधपुर ले लिया, जोधपुर मैंने नहीं लिया था। उसके बाद फिर मैंने राजस्थान ले लिया और राजस्थान में जो कि मैंने पांचवी सिटी जो कि है मैं ले रहा हूँ उदयपुर। उसके बाद सेव नेक्स्ट पे मैं क्लिक कर दूँगा तो ये सिटी सेलेक्ट सक्सेसफुली हो जाएगी। उसको ओके करके उसके बाद ये सारा पूरा फॉर्म मेरे सामने पूरा भर के आ जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आना है और कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है सेव पे। तो ये आपकी सारी स्टेप है जो कि instruction, fill application, upload document, select exam city, final submission हो चुका है। मेक पेमेंट आपको करना है, पेमेंट के बाद पेमेंट का अपडेट देख पाएंगे। जैसे आप पेमेंट करेंगे उसके बाद जैसे मान लो पेमेंट करना है तो पेमेंट पर करके क्लिक कर देता हूँ तो आपके सामने यहाँ मेक पेमेंट का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे जो कि मेक पेमेंट के थ्रू दिखा रखे हैं कि नेट बैंकिंग ही सबसे अच्छी नेट बैंकिंग, इसमें पेमेंट के अटकने के चांसेस नहीं रहते हैं, इसलिए दिखा रहा है क्रेडिट कार्ड के इतने चांसेस है और यूपीआई के बहुत लो चांसेस की अटक गया। तो पेमेंट जो सेलेक्ट करना है इसमें आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है और जैसे कि मैंने पहला सेलेक्ट कर लिया और पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। उसके बाद किससे आप पेमेंट करना चाहते हैं, तो जैसे क्रेडिट कार्ड से करना है तो वो आपको डिटेल यहाँ डालनी है और पे पे आपको क्लिक कर देना है। तो इन पे करने के बाद जो कि आपके पास फिर सबमिट हो जाएगा, इसके स्टेटस का ऑप्शन आपके वहाँ मिल दिख जाएगा और आपका एप्लीकेशन प्रिंट हो जाएगा। तो इस तरह फ्रेंड्स इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि किस तरह से आपको AFCAT का पूरा फॉर्म भरना है। खाली पेमेंट का आपको नहीं बताया तो पेमेंट आप कर देंगे तो उसके बाद ही वो ऑप्शन टिक हो जाएगा और नीचे आपको प्री पे स्टेटस ओके दिखाने लग जाएगा और आपका प्रिंट का खाली लेना होगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैंने आपको बताया, अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंडों के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।